अमेठी का चर्चित सारस अब कानपूर के जू में है दरसल आरिफ से बिछणने के बाद ये सारस डिप्रेशन में है कानपूर जू में उसने 40 घंटे से कुछ भी नहीं खाया पिया है आपको बता दें कि अमेठी के चर्चित सारस और आरिफ की दोस्ती सोशल मीडिया पर छाई रहती थी लेकिन अब अपने दोस्त से बिछणने के बाद सारस डिप्रेशन में है जी हाँ सही सुना आपने हाल ही में कानपूर के चिडिया घर में लाए गए इस सारस की डॉक्टर जाच कर रहे है और ऐसा लग रहा है कि सारस अभी डिप्रेशन में है दरसल सारस ने 40 घंटे से कुछ नहीं खाया हलाकि कुछ समय बाद 40 घंटे बीच जाने के कुछ समय के बाद सारस ने थोड़ा बहुत खाना खाया जूके एक अधिकारी ने बताया कि उससे एक अलग बाड़े बे रखा गया है सारस ने पहले 40 घंटे में कुछ भी नहीं खाया और ना ही कोई एक्टिविटी दिखाई वो केवल अपने पिजडे के चारों तरफी घूमता रहा लेकिन रविवार देर शाम सारस ने ये डिनर किया और सुबे उसने कुछ उबले आलू और मकई खाई आपको बता दे कि चुड़िया घर के निदेशक केके सिंग ने बताया कि तीन डाक्टरों की टीम जिसमें मुख्य पशुचिकिसक अनुराग सिंग, डाक्टर नासर और डाक्टर नीतिश कटिहार हैं जो सारस का इलाज कर रहे है पंद्रा दिनों तक उसके ब्यवार में नज़र रखी जाएगी इसके बाद उसके ब्यवार के अधार पर ये तै किया जाएगा कि सारस को किस बाड़े में रखा जाए जहां लोग पक्षी को देख सके वही सारस को लेकर राजनीति भी देखने को बिल रही है अब समाजवादी पार्टी के विधायक अमिताब बाचपी जो हैं वो चिडिया घर में पहुँचकर केके सिंग जो निर्देशक है जूके उन से मिले इसके बाद यहां उन्होंने दाल और सारस का चारा केके सिंग को सौपा उन्होंने का है सारस और आरिफ को अलग-अलग करके सजा दी जा रही है जिससे सारस की खत्म हो गई है यहां तक कि विधायक ने अधिकारियों से आरिफ और अखिलेश यादव वाली तस्वीर सारस के बाड़े में लगाने को का जिससे सारस का उत्साह पड़ाया जा सके तो यहां पर राजनीती भी सारस के बाहने कहीं न कहीं होती भी नजर आ रही है वहीं सारस और आरिफ के बीच अनौके बंधन को खुब सुर्खिया मिली एक साल पहले अमेठी के रहने वाले आरिफ को बेहुश हालत में यह सारस मिला आरिफ ने सारस का इलाज कराया ठीक होनी के बाद सारस आरिफ का दोस्त बन गया वो हर जगे आरिफ का पीछा करता रहा हाला कि जैसे ही यह पक्षी और आरिफ का विडियो वाइरल हुआ तो वन विभाग के अधिकारी अमेठी पहुँच गे और उसे अपने साथ ले गे वन विभाग के मताबिक आरिफ को पक्षी मिलने के बाद इस्तानिय वन अधिकारीयों को सुचित करना चाहिए आरिफ को 1972 के वन्य जीव अधिनियम के कथित उलंगन के लिए नोटिस भी दिया गया है एक साल से पक्षी की देखभाल कर रहे आरिफ को अधिकारीयों ने दो अप्रेल को गोरिगंज इस्तित सहायक वन संगरक्षक के कारियले में अपना पक्ष रखने के लिए तलब किया इस मामले में आरिफ ने कहा कि सारस को बचाने के लिए उस पर कानूनी कारवाई नहीं करनी चाहिए क्योंकि उसने सारस को कहीं जंजीरों में नहीं बादा और सारस उसके साथ अपने मन से रहता था और उसने तो सारस की जान ही बचाई थी तो ऐसे में उसके उपर कानूनी कारवाई करना गलत है तो पिछले दिनों से जिस तरह चर्चा सारस को लेकर उत्तरफ्रदेश में हो रही है तो कही न कहीं सियासी गल्यारों में भी इसकी गूँच देखने को मिल रही है तो आपको बता दे कि सारस अब आरिप से बिछणने के बाद कहीं न कहीं डिप्रेशन में जाता हुआ दिख रहा है तो इस मामले में अब योगी सरकार कौन सा कदम उठाएगी और विपक्ष क्या अब भी सारस को लेकर राजनीती करता हुआ दिखेगा देखना होगा काफे दिल्चस्प आने वाले दिनों में साफ होता हुआ नजर आएगा फिर हाल के लिए इस खबर में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ क्योंकि खबरों का सलसला यहां चलता रहता है